सवसदसे सी संतोष सिंग जी, पूर मंत्री और कलस्टर प्रभारी सुरेश रणा जी, लोग प्रिय सांसात और इस्छेत्र सी पुनः प्रत्यासी बनाये गए सी अरुन सागर जी, जिला ध्यक्स से क्रिष्णन्द मिस्र जी लोग सभा के प्रभारी राम गुपाल मिस्रा जी जिला पंचाइज अध्यक्स सिमती मम्ता यादो जी महानगर अध्यक्स सिल्पे गुपता जी विधायक कट्रा से बीर विक्रम सिंग जी मान्य विधायक गण सी चेत्राम जी हलिप्रकास बर्मा जी स्लिमती सलोना कुश्वाहा जी विधान परिशस अधस्य डॉक्टर सुधीर गुपता जी लोगसभा के सयोजग अरुन गुपता जी अध्यक जिला सैकारी बैंक सी धर्मेंदर प्रताप सिंग राठोर जी महापौर सिमती अर्चना बर्मा जी और भारती जनता पार्टी के हमारे सभी पदाविकारी रुपस्तित बैन और भाईयों काकोरी ट्रेन एक्षन के महानायक पंडित राम प्रसाद बिस्मिल अस्पावल्लाखा और ठाकुर रोसन सिंग के स्पावन धरा को मैं नमन करते थे इस भीषन गर्मी में भी आप इस जनसभा में आये हैं और लोक तंत्र को पुष्ट करने के लिए मजबूद बनने के लिए अपनी सेभागता के लिए लोदी जी के विक्सित भारत की संकल्पना को साकार करने में अपना योगदान दे रहे हैं इसके लिए बेन और भाईयों मैं आप सब का हिर्दे से विनंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ बेन और भाईयों जब मैं यहां आ रहा था तो मैं देखके भोचक था कि साजापूर एक ऐसा जिला है जहां लाड़ साप का जलूस भी निकलता है और वहां पर ने लाड़ साप के जलूस का बड़ा अच्छे टंग से स्वागत करते हैं मैंने थुना है और खना जी कहीं भी हो लेकिन लाड़ साप के जलूस में भाग लेने के लिए जरूर आते हैं लेकिन बेन और भाईयों अभी भी खुदा गंजर और लागंज जैसे कसवे भी यहाँ पर हैं और इसलिए मैं आप सब का आवहान करने के लिए आया हूँ मोदीजे ने कहा है ना आजादी के अम्रित महत्सो के मुख्य समारों को संबोधित करते हुए उन्हों ने पंच प्रण की बात की और विरासत का संबान करना हमें भारत और भारतियता पर गहरव के अन्वूति होनी चाहिए भारत के विकास को हम लोग मन बचन कर्म से आगे वढ़ाने का कारे करेंगे और अपनी विरासत का संबान भी करेंगे अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण हो कासी में कासी बिश्वनात धाम का हो या फिर साजहापुर में अमर सहीतों का भव्य म्यूजियम बनाने का कारे हो या फिर साजहापुर के हौनमत धामें बिराद बजरंग बली की प्रतिमा को स्थापित करने का कारे हो ये सभी विरासत का संबान है और वेनर्भाईओं उसी विरासत के संमान के साथ जोडने के लिए आज थाकुर रोसन ऽिंग के इस पावन धरा पर आकरके इस धरा को नमन करने का मुझे सौभा के प्रापत हो रहा है मैं इसके लिए आईचपों को हिरने से धन्यबात देता हूं और आप सब के आगमन के लिए भी आपका मैं अविनंदन करता हूँ बैन और भायों मैं आज से लगबग पांच वर से पहले इस धर्टी पर आया था मैं यहां आया था तब थाकुर रोसन सिंग के नाम पर एक महाविद द्याले के निर्मान के कारेकरम को हम लोगों ने आगे बढ़ाया था बैन और भायों इन सहीदों के सौरे और पाकर्म का उनके त्याग और बेलदान का पैणाम है कि आज हम सब को आजादी मिली है इस आजाद भारत में हम अपने अनुसार योजनाई बना पा रहे हैं बिना भेद भाव के इस समाज के अर्टबके को सम्मान मिल पा रहा है कोई भेद नहीं है गाहों गरीबों किसानों नौज़वानों मेलाएं हो सब को बराबर सम्मान प्राप्त हो रहा है इन महानायकों की एक कारण आज भारत दुनिया का सिर्मा और मोदी जी के नित्रतों में बनतावा दिखाई दे रहा है वो सपना जो हमारे सईदों का था जो बल्दानों का था क्या कहा था पंडित राम प्रसाद बिस्मिल ने यही तो कहा था जब फासी हो रही थी जेलर ने पूछा था क्या अंतिमिच्छा है लोग मानते हैं कि भई किसी को अगर हम फासी दे रहे हैं उससे पूछें का अंतिमिच्छा हो कहेगा साब मुझे छोड़ दो वो एक बार माफ कर दो उन्होंने का नहीं हरगिस नहीं मैं अंग्रेजों से माफी नहीं मांगोंगा उन्होंने कहा था मुझे तो एक ही इच्छा है एक ही इच्छा है मेरी कि मैं बार बार भारत की धर्ती पर जन्म लो और जब भी मेरा जन्म हो वा मात्री भूमी के लिए समर्पन का हो मात्री भूमी के लिए बल्दान का हो यही तो कहा था रामप्रसाद बिस्मिल ने इसी बात को लेकर के आज हम सब आपके पीस आये हैं और यही इथाकुर रोसन सिंग ने कहा था यही अस्पा उल्लाख खाने कहा था बैनौर भाईयों एक तरफ इन क्रांतिक कारियों का महणा प्रताप से छत्रपती सिवाजी महराज से गुर्गोविंद्र सिंग जी महराज हो महरानी लक्षिमी बाईयों मंगल पांडे हो एक लंबा इठ्यास है भारत की आजादी के इन नायकों का जिनाने बिना रुके बिना डिगे बिना ठके और बिना अपने संकल्प से डिगे भारत की स्वाधिन्ता के लिए लोग लड़ते रहे लगातार लड़ते रहे जब लोग मानते थे के अंग्रेजों के कारिकाल में कभी सूर्य अस्त नहीं होता लेकिन इनका संकल पता कि हम अंग्रेजों का सूर्य अस्त करके रहेंगे और भारत की स्वाधिनता का सूर्यो दै होगा और बहन और भाईयों आज उसी नए भारत में हम लोग जम्म लेकर के अपना कारे कर रहे हैं एक तरफ भारत के नमर बल्दानियों के प्रति सर्दार सम्मान का भाई रखने वाली भारती जन्ता पार्टी है और दूसरी तरफ कॉंग्रेज समाजवादी पार्टी का इंडी गड़ बंदन आपने देखा होगा अभी दो दिन पहले समाजवादी पार्टी ने मेनपुरी में राष्ट नायक माना प्रताप की प्रतिमा को पवित्र करने का प्रियास किया समाजवादी पार्टी के गुंडे मूर्ति के ओपर चड़ते हैं मूर्थी में पाना प्रताप के आनमान सान के प्रतीक भाला को तोड़ कर तोड़ने का प्रियास करते हैं मूर्थी को पवित्र करते हैं गाली गुलोज करते हैं इस अकबर और औरंग जेद की उलादों को बताया जाना चाहिए ये नया वहारत है इस नय भारत में राष्ट नायकों का मान भारत स्विकार नहीं करता है नहीं करता है ऐसे ही समाजवादी पाल्टी के गुंडों ने भारत के संविधान के सिल्पी बावा साथ डॉक्टर भीम राम बेट करकी प्रतिमार पोविया पवित्र करने का प्रियास किया बेन और भाईयों अभी भी, कभी कभी मुझे लगता है कि कानौन का राज अस्तापित करने के बाद भी जब चुनाव आते हैं तो इन गुंडों की गर्मी चढ़ने लगती है ऐसे लगता है जैसे चुनाव में जैसे चुनाव आते ही इनको लगने लगता है कि जैसे अब ये लोग फिर से जनता पे अपना कहर डाने लग जाएंगे लेकिन इनकी कफलत है ये बारती जनता पार्टी जनता जनार्दन के आसरीवाद से उनकी सेवा करते प्रणान मंत्री मोदी जी के नित्रित्व में लगातार कारे कर रही है और चिनाप पेड़ा माएंगे गुंडों की गर्मी भी धीरी-धीरी करके अब सांत होते जाएगे कि बैन और भाईयों कि आज देश अपने कि आजादी के अंबृत काल में प्रवेश कर गया है और अम्रित काल का संकल्प क्या है विक्सित भारत क्या संकल्प है विक्सित भारत आत्म निर्वर भारत आत्म निर्वर भारत का मत्तब हर नौजवान आत्म निर्वर होगा उसके हाथ को काम होगा हर मैला आत्म निर्वर होगी उसके हाथ को कार्य होगा हर किसान आत्म निर्वर होगा उसके हाथ को कारे होगा और खुसाल होगा हर हस्त सिल्पी के हाथ को कारे होगा उसका जीवन खुसाल होगा उसके बच्चे खुसाल होगे हर सर में खुसाल होगा उसके बच्चे खुसाल होगे उसके बच्चे भी अच्छे स्कूलों में पढ़ पाएंगे जैसे हम लोगोंने अटल आवासे विद्याले बनाए है पैन और भाईयों और जब आत्म निर्वर भारत होगा वही आत्म निर्वर भारत विक्सित भारत की संकल्पना को साकार करेगा और हमारी पीड़ी सौभा के साली है हमने इस विक्सित भारत की संकल्पना को साकार होते वे हम देख रहे हैं आपने देखा होगा कैसे मोदी जी के नित्रतों में दस वर्स में भारत बदला है दस वर्स पहले की कल्पना करिए क्या था भारत नौजवान प्लाइन करता था किसान आत्मत्या करता था गरीब भूकों मरता था बिमार चिकित साथ सुभता के वाओं में मरता था किसी के बाद दवा नहीं है किसी के बाद दवा का पैसा नहीं है कहीं डॉक्टर नहीं है कहीं चिकित साले नहीं है और आज नए भारत में हाईवे है रेलवे है एक्सप्रेस वे है खन्ना जी और जितिन जी और हमारे बिदायक ड़न तो एक्सप्रेस वे को इसी हर दोई इसी साजापूर होते में लेके जा रहे हैं और इस एक्सप्रेस वे में एक एरिस्टी भी बनने जा रहा है अगर बाईचांस कभी किसी दुस्मन से युद्ध करना पड़े तो भारती वाईस सेना के बिमान इसी एक्सप्रेस वे पे उतर करके यहीं से फिर दुस्मन के देश पर हमला करने की तैयारी करेंगे यही सांजापुर में होने जा रहा है पैन और वाईयों आपने देखा होगा बिकास के कारे किस रूप में आगे बढ़ रहे हैं खन्ना जी भी नई योजनाओं को लेके आते हैं जितिन प्रसाद जी नई योजनाओं को लेके आ जाते हैं जेपियस राटोर भी नई ये उस नाओं को लेके आते हैं हमारे सांसद, हमारे बिदायक ये सभी लोग लग करके विकास के इस मुहिम को तेजी के साथ आगे बढ़ा करके नए भारत का नया उत्तर प्रदेस है तो नया उत्तर प्रदेस का नया सांझा पुर्भी आज हम सब के सामने देखने को मिलना है बैन और वाईयों उसी नए भारत में दुनिया में सम्मान, रास्तिय सुरक्सा, पुक्ता अब तो पटाका भी जोर से भढ़ जाएगा ना पाकिस्तान सफाई देता कि वहिया मेरा योगदान नहीं है मैंने नहीं किया है मैं नहीं किया हूँ, मेरा कोई लेना देना नहीं क्योंकि से मालूम होता उसको यह पता है अगर देर कर दिया तो कहीं लेने के देने न पड़ जाए फिर क्योंकि ये नया भारत है, छेड़ता नहीं है, लेकिन कोई छेड़ेगा तो फिर छोड़ता भी नहीं है और इसलिए इस नय भारत में आज हम सब रह रहे हैं, गरीब कल्यान का रियोजना हुआ देखो न 80 करोड लोग फिरी में रासन प्राप्त कर रहे हैं, कॉंग्रेस और स्वपागी जरकार के समय लोग भूप मर्द भूप से बरते थे 50 करोड लोगों का जंदने कौन खुल गिया है, 60 करोड लोगों को 5 लाग रुपे की स्वास्ते पीमा का कबर मिलना है 12 करोड किसान किसान सम्मा निदी का लाप प्राप्त कर रहे हैं, 12 करोड घरों में सोचाले बन गए हैं, 10 करोड गरीब घरों में उच्चुला यूजना का रुसोई कैस का सिलिंडर पहुच गया है, और हमने तो यूपी से भी व्योस्ता की है, भूली और तीपावली में, एक एक सिलिंडर भरावा सिलिंडर फ्री में उपलब्द कर रहेंगे चार करोड गरीबों के मकान मिल गए हैं, और मोदी जी ने कहा हैं, जितने भी गरीब हैं, जितने भी पात्र लोग हैं, जिनके घर में रुसोई कैस का सिलिंडर नहीं है, उन सब को हम फिरी में सिलिंडर का कनेक्शन देंगे, और जिनके घर नहीं, उनको एक एक मकान भी उ योगी जी चीनदीवन करके आप जी गउंगा hambianka में भूलगी जिसके ओए मकान ने को मक्तान मिलेगा आस्वस्त करदीजिए पैन और वायों जहां यह कार्य है वही साती साथ ऑर यद्म्यğ में रामदलावी ऑगया कांग्रेस क्या के ती करें तेर राम तो हुए ही नहीं समाजवादी पार्टी के लोग क्या कहते थे कि परिंदा पर नहीं वार सकता अरे कली प्रधान मंत्री मोदी जी अयुद्य आये थे आपने देखा होगा लाखों लोग उम्ड़े थे लाखों लोग आये थे और सभी लोग मोदी जी का व्यादन कर रहे थे और सब लोग के स्वर्द मों में एकी स्वर्द था तो सब लोग कह रहे थे जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे यही तो सांजापुर के इंदर भी है ना यही तो सांजापुर में भी है ना साझापुर भी यही सोचता है तो बेन और वाईयो राम लला ऐयोतिया में पांच सो वर्सों के बाद फिर से बिराजमान हो गए बगवान राम ने अपनी इस्वार होली भी मनाई और अपना जनम दिन भी मनाया ऐयोतिया में और जनम दिन के दिन तो बगवान सूर्य ने प्रभु राम का सीधे सीधे सूर्य तिलक किया ये भी दिर से आपने देखा होगा बेन और वाईयो हमारी पीडी कितनी सौभा के साली है जिस सुब कारे को कई पीडिया नहीं देखता है उस सुब कारे को हमारी पीडी देख रही है अपने आखों से देख रही है मैसूस कर रही है उसके साथ सेवागी बन रही है इससे ज़्यादा सौभाग्या और क्या हो सकता है बैन और भाईयो इसलिए तो रामपरसाद बिस्मिल ने कहा था कि ये इस भारत वर्स में सौभार मेरा जन्म हो कारण सदाही मिर्टुका देशोप कारक कर्म हो और मुझे लगता है कि ये पंडित रामपरसाद बिस्मिल अठा को रोसन सिंग का ये संकल्पा साकार हो रहा है और उससे संकल्प करने के लिए आज हम आपके बीच आए भारती जन्ता पार्टी ने सी अरुन कुमार सागर को फिर से अपना प्रत्यासी बना करके आपके बीच उतार के वेजा है वेन और भाईयों वे भारती जन्ता पार्टी के प्रत्यासी है कमल चुनाचिन पर पढ़ने वाला एक एक बोड ये जिरे मोधी जी के खाते में जाएगा मोधी जी को तीसरी बार देश का प्रधान मंतरी बनने का मत्ब दुनिया की ताकत की रूप में वरतावा भारत विक्सित भारत आत्म निर्वर भारत ऐसा भारत जिसको कोई दुस्मन आँख नहीं दिखाएगा और उस भारत के अंदर भी विकास होगा और उसी के लिए हम लोग आये हैं और उनकुमार सागर को भारती जंता पाल्टी ने अपना प्रत्यासी बनाया है भारती जंता पाल्टी के प्रत्यासी है निसाद पाल्टी ने राजबर पाल्टी ने अपना दल ने रास्तिय लोग दल ने भी ने अपना समर बाद देने को तयार है ना कमल चुनाचिन पर तयार है अरे जोर से वोलो साज्ञापर वालो सैमत हैं सभी लोग सैमत हैं लेकिन वहना अरवाई हैं इसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा तेरा मई को तो वोड स्वयमत है डालना पड़ेगा हर व्यक्ति को दो दो परिवारों की जम्मेदारी लेनी पड़ेगी मत्ता नस्तल पर ले जाने के ले जाएंगे और अभी आपके लिए परचार का समय है आज बेन और वाईयों छे मई हो गई लगबग छे दिन परचार के इन छे दिनों में आप कम से कम चार चार घंटे देश के लिए कमल चुनाचिन का समर्थन मांगने के लिए क्या घर घर जाएंगे मोदी जी का प्रतिनी बन करके जाएंगे अरुन सागर बन करके जाएंगे वोट मांगेंगे लोगों को बताएंगे कि हमें विक्सित भारत बनाना है बनाना है ना तो बेनर वही हो, इसी के लिए मैं और हमारा फुरा मन्च आप से पील कर रहा है घर घर जाएंगे, मोदी जी को फिर से प्रधान मंत्री बनाएंगे और मोदी जी के प्रधान मंत्री बनाने में साजहापुर का योगदान होगा इसके लिए अरुर सागर को यहां से जिता करके भेजेंगे सेमत हैं? सेमत हैं ना? तो फिर मेरे साथ बोलेंगे दोनों आत्वा करके भारत माता की भारत माता की भारत माता की